स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल 4D Paramedical चैनिंग सेंटर पर आज हम सीखेंगे कि सिटी ब्रैन की फिल्मिंग किस प्रकार की जाती है तो हमें जिस पेसेंट की फिल्मिंग करना है उसको पहले सेलेक्ट कर लेते हैं और उसके बाद सबसे पहले सर्वियू को फिल् सॉप्ट और बॉन इमीजों को सिलेक्ट करके सॉप्ट और बॉन इमीजों को सिलेक्ट करके वीवर में ओपन कर लिते हैं और MPR के उफ्शन पर क्लिक करते हैं परने के बाद हम पहले इसको मिड लाइन के साब से सेट कर लेते हैं हम इसकी फिल्मिंग कर सकते हैं तो फिल्मिंग करने के लिए सबसे पहले इस पॉइंट से हम स्टार्ट करेंगे तो स्टार्ट करने के लिए सबसे पहले इस बैच पर क्लिक करना है बैच उप्षन पर उसके बाद यहां से हम इस सॉप्ट विंडो बें यहां से स्टार्ट करेंगे तो यहां से हम बेच बनाएंगे और यहां से यहां तक इसको देना है तो यहां तक select कर लेंगे और इसके बाद हमें फिलिम पर जटनी images send करना है वो हम यहां पर लिख देते हैं और enter का बटन दवा देते हैं और slice thickness हम 1 रखते हैं और इसको यहां से इस option से क्लिक करके यह send batch to film पर send कर देते हैं उसके बाद हम यह filming का option दिख रहा है आपको उस पर click करते हैं यह फिर उसके बाद यह आप option देख रहा है इस पर click करते हैं और हमें किस batch में फिल्म देना उसको उसका layout select कर लेते हैं तो हम 5-6-3 मताब 30 के folder में अपनी film मनाएंगे तो यह हमारा यह हम 5-6-3 मताब 30 के format में इसको save करते हैं और इसको हम all select करने के लिए इस पर click करते हैं और zoom के option पर click करके हम इनको zoom करके फिल्म पर set करते हैं फिल्म पर right click करके zoom का option पर select करके हम इनको zoom कर सकते हैं और टोप ओप पर click करके टोप ओप भी कर सकते हैं इस option से तो इस प्रकार हम city head की फिल्म बना सकते हैं और अगर पेशेंट को ट्रॉमा होता है तो हम उसमें soft के साथ window बॉन विंडो की में भी हमें देना होती है तो इस प्रकार हम city head की फिल्मिंग कर सकते हैं अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर एबं सब्सक्राइब करें थैंक्स फॉर वाचिंग